दोस्तों, gogoro एक Taiwan based electric scooter and battery swapping station company है। gogoro की ताइवान में 1.1 मिलियन बैटरीज हैं, 10,000 स्वैपिंग स्टेशंस हैं जो कि 2400 लोकेशंस पर हैं। India में gogoro ने हीरो मोटोकॉर्प के साथ एक कोलैबोरेशन किया हुआ है India में स्वैपिंग स्टेशंस को लगाने को लेकर के, मगर अब gogoro खुद अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर्स India में लेकर के आना चाहती है, तो उसके लिए एक नई स्ट्रेटजी बनाई है gogoro ने। तो वो स्ट्रेटजी क्या है सब जानेंगे इसी वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, इसके बिल्कुल मत कीजिएगा। दोस्तों मैं हूं जोगी और आप देख रहे हैं DramaPur. वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड मुझे instagram पे फॉलो कीजिए। instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
¿Qué pasa? ¿Qué? <laughs>
Mil billones de estrellas en el cielo.
दोस्तों कल gogoro ने एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया था जिसमें gogoro के चेयरमैन होरेस ल्यूक ने कहा कि हीरो मोटोकॉर्प के साथ हमारा जो कोलैबोरेशन है उसका कॉन्ट्रैक्ट हमें किसी दूसरी कंपनी के साथ कोलैबोरेट करने से नहीं रोकता एंड साथ ही साथ हमें कोई और प्रोडक्ट India में इंट्रोड्यूस करने से भी नहीं रोकता। हीरो मोटोकॉर्प के साथ हमारा कॉन्ट्रैक्ट एक ओपन कॉन्ट्रैक्ट है, हम किसी और के साथ भी कोलैबोरेट कर सकते हैं और कुछ भी प्रोडक्ट अपना India में बेच सकते हैं। एंड हम दोनों कंपनियों का उद्देश्य है India में Electric Vehicle के चयन को बढ़ावा देना। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि हम एक छोटी मार्केट का बड़ा हिस्सा बन करके नहीं रहना चाहते। तो दोस्तों देखिए एक बहुत बड़ी बात है। कैसे? आप लोग जानते हैं कि ताइवान एक छोटा देश है, छोटा देश है यानी कि छोटी मार्केट है। ताइवान में gogoro ने अपना स्टार्टअप शुरू किया था 2015 में। 2015 में सिर्फ 1% Electric Vehicles बिका करते थे ताइवान में एंड आज के समय में 11 से 12% Electric Vehicles बिकते हैं, जिनमें से 80% मार्केट शेयर सिर्फ gogoro का है। अब 80% मार्केट शेयर होते हुए भी gogoro ने कहा कि हम एक छोटे मार्केट का बड़ा हिस्सा बन करके नहीं रहना चाहते, हम इसमें विश्वास नहीं करते। तो आप लोग जानते हैं कि छोटा मार्केट है, छोटे मार्केट में 80% होना भी बहुत कम है, इसलिए अब ग्लोबली आना चाहती है gogoro कंपनी एंड ग्लोबली अपने प्रोडक्ट को सेल करना चाहती है, बैटरी स्वैपिंग नेटवर्क लगाना चाहती है। अब आ जाते हैं इस बात पर कि India में gogoro क्या करने वाला है। तो दोस्तों India में gogoro एक पायलट प्रोजेक्ट चलाने वाला है इसी साल December से। India के अलावा gogoro जापान, इंडोनेशिया, सिंगापुर और इजराइल जैसी कंट्री में भी पायलट प्रोजेक्ट चलाने वाला है। दोस्तों इसके लिए India में gogoro ने 10 कंपनियों के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है हीरो मोटोकॉर्प के अलावा, जिनमें से यामाहा, सुजुकी कंपनी भी है और एक इंपॉर्टेंट कंपनी है जिप्पी। जिप्पी के इलेक्ट्रिक स्कूटर्स आप लोगों को रोड्स पर आमतौर पर देखने को मिल जाते होंगे दोस्तों। एंड दोस्तों चांसेस ये भी हैं कि जो gogoro कंपनी का स्वैपिंग नेटवर्क है उसका नाम India में gogoro से ना हो, हो सकता है कि जिप्पी स्वैपिंग नेटवर्क के नाम से ये India में चालू हो। दोस्तों अब बात करते हैं पायलट प्रोजेक्ट की जो अगले महीने से शुरू होने वाला है India में।
अब ये जो पायलट प्रोजेक्ट होगा ये सिर्फ दिल्ली एनसीआर में चलाया जाएगा। इस प्रोजेक्ट के तहत gogoro 100 स्मार्ट इलेक्ट्रिक स्कूटर provide करेगी जिप्पी कंपनी को एंड साथ ही साथ 6 बैटरी स्वैपिंग स्टेशंस भी लगाएगी। ये जो स्कूटर्स होंगे इनकी बैटरी होगी सिर्फ 1.6 किलोवाट आवर की और ये बैटरी स्वैप की जा सकेगी सिर्फ 6 सेकंड में। इनके चेयरपर्सन का कहना है कि ताइवान में gogoro का एक आम कस्टमर दिन में करीब 3 बार एक बैटरी स्वैप करता है और India में कितनी बार करेगा वो इस पायलट प्रोजेक्ट के बाद पता लग जाएगा। इस प्रोजेक्ट के तहत gogoro के स्कूटर सिर्फ डिलीवरी के लिए यूज किए जाएंगे एंड इस प्रोजेक्ट के तहत Gogoro company Indian road conditions को स्टडी करेगी, इंडियन टेम्परेचर को स्टडी करेगी। तो दोस्तों ये जो पायलट प्रोजेक्ट है ये पूरा इसलिए किया जाएगा ताकि gogoro कंपनी इंडियन कस्टमर को समझ सके, इंडियन road conditions को समझ सके एंड इंडियन कस्टमर्स की रिक्वायरमेंट को समझ सके। इसके बाद जाकर के कहीं gogoro कंपनी India के आम कस्टमर्स के लिए स्कूटर India में लेकर के आएगी। एंड ये स्कूटर कोई भी हो सकता है। मैंने एक वीडियो में बताया था कि gogoro S1 भी हो सकता है, gogoro वीवा भी हो सकता है और इसके अलावा और भी काफ़ी सारे स्कूटर्स हो सकते हैं, बट अभी इनके बारे में कुछ भी खुल करके नहीं कहा जा सकता कि कौन सा स्कूटर होगा, कितनी रेंज होगी, कितना प्राइस होगा। अभी इसके बारे में कहना बहुत मुश्किल है। अगर कुछ, कुछ भी आप किसी भी वीडियो में देखते हैं किसी और यूट्यूबर की तो आपको बता देंगे कि हाँ इतने किलोमीटर की रेंज वाला स्कूटर आने वाला है, इतना प्राइस होने वाला है, मगर वो सब अभी झूठ है, अभी इसके बारे में कोई भी क्लियरिटी नहीं है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करें और आप मुझे comment करके जरूर बताएं कि आप लोग क्या सोचते हैं इस प्रोजेक्ट के बारे में, gogoro कंपनी के बारे में आपको क्या लगता है, इनके स्कूटर्स के बारे में आपको क्या लगता है। एंड दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। एंड दोस्तों मैं Electric Vehicle से जुड़ी इसी तरह की जानकारी लेकर के आता रहता हूं। अगर आपको Electric vehicles में इंटरेस्ट है तो DramaPur को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।